हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त भारती यादव और स्वागत करता हूं आपका अपना चैनल सार्थक क्लासेज दरभंगा पर। दोस्तों, अभी हम लोग बाल विकास पढ़ रहे हैं, चैप्टर नंबर दो। उसका नाम है कि बाल विकास के सिद्धांत, जिसका एक क्लास ऑलरेडी हमने कर लिया है। आज दूसरी क्लास है चैप्टर दो की। और दोस्त, अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो पक्का चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगे ना तो अपने मित्रों को भी भेजिए। और अगर आपको डीपली पढ़ाई चाहिए, जहन में उतारने वाला और सिंगल अटेम्प्ट में, समझ में आ रहा है, सिंगल अटेम्प्ट में इसी बार अब बेहतर नंबर से, बेहतर बोले तो 130 प्लस, अगर 130 प्लस की तमन्ना रखते हैं पाने की तो अवश्य ज्वाइन करें हमारा सार्थक CTET क्लासेज दरभंगा की ऑफलाइन क्लासेज। एक सुबह में क्लास चल रही है दोस्त साढ़े सात से दस बजे तक, और दूसरी जो क्लास है वो शाम को तीन बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक। समझ में आ रहा है, वो वाला जबरदस्त वाला जहन में उतार देने वाला हंड्रेड परसेंट क्लासे में सिखा देंगे। हंड्रेड परसेंट की बात करते हैं, वही का वही कंसेप्ट एकदम क्लियर कर देंगे। ठीक है दोस्त, अगर वो वाला चाहिए ना तो आइएगा ऑफलाइन बैच में। और चलिए वापस आते हैं अपने पॉइंट पर, एकदम आखिरी तक बने रहें। जय हिंद और जय भारत तक बने रहें दोस्त, सब सिखा देंगे, सब सिखा देंगे, बस बने रहें। देखिए देखिए इधर देखिए, आज जो हम लोग दो सिद्धांत पढ़ लिए थे, बाल विकास के दो सिद्धांत पढ़ लिए थे। आज जो है ना तीसरा सिद्धांत पढ़ने वाले हैं और देखते हैं कि कहाँ तक पढ़ पाते हैं। जहाँ तक संभव होगा आज पढ़ेंगे, फिर जो बच जाएगा वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो सुनिए, आज का जो सिद्धांत है तीसरा नंबर, उसका नाम है विकास क्रम की एक रूपता का सिद्धांत। कि नाम से ही पता चल गया होगा, ए ए नाम से ही कि विकास क्रम की एक रूपता। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मुकेशवा में विकास हो रहा है, अरे डेवलपमेंट हो रहा है, तो वो एक क्रम का पालन करेगा, एक सीक्वेंस को फॉलो करेगा। ये नहीं तो पहले कुछ हो गया वो हो जाएगा, उसका वाला वो हो जाएगा, नहीं। दुनिया में प्रत्येक बालक का जो विकास होगा वो एक निश्चित क्रम से होता है दोस्त, एक निश्चित क्रम से होता है। जैसे अगर मैं बात करूं कि माँ के गर्भ में, कि जब मुकेशवा माँ के गर्भ में था, लिक्विड फॉर्म में था, अगर वहाँ से मैं बात करूँ ना तो वहाँ से एक बच्चे की अगर विकास के बारे में बात करूं तो मां के गर्भ में जो सबसे पहला विकास होता है वो होता है सर का। किसका होता है? हेड। सर का विकास पहले होता है और सबसे आखिरी में, सबसे अंत में पैर का विकास होता है। तो हुआ ना एक क्रम, सर से पैर, क्या हुआ? सर से पैर। तो सर से पैर एक दिशा हुई ना, एक डायरेक्शन हुआ ना दोस्त, तो इसको बोलते हैं विकास की दिशा का सिद्धांत। लेकिन क्रम का पालन किया है ना, क्रम हुआ ना। और मुकेशवा का भी ऐसा ही होगा, रमेशवा का भी ऐसा ही हुआ होगा, मेरा भी ऐसा ही हुआ है और आपका भी वैसे ही हुआ है। पहले सर बना और आखिरी में पैर, एक क्रम हुआ ना, पहले वो तब ये, समझ, यही होता है, क्रम होता है, यही होता है क्रम। तो विकास हमेशा एक क्रम से होता है, एक ढंग से होता है, व्यवस्थित तरीके से होता है, ऐसे वैसे नहीं होता है, एक सिस्टम में होता है दोस्त, एक सिस्टम में। चाहे भारत का बच्चा हो, अमेरिका ब-, का बच्चा हो, चू चा ची छोटका छोटकी आंख वाली चाइना का बच्चा हो, हर बच्चे का विकास एक क्रम से ही होता है दोस्त, एक क्रम से ही होता है। तो आइए अब समझते हैं ये क्या है। यहाँ पर बोला है कि प्रत्येक बालक का विकास एक क्रम का पालन करता है। तो यहाँ तक तो सबको पता है, सबको पता है, लेकिन एग्जाम्पल के थ्रू अगर बताएं ना तो मजा है दोस्त, तो मजा है। तो सुनिए, जैसे मैं पहले रोना, फिर ध्वनि निकालना, फिर वाक्यांश बोलना, और फिर वाक्य बोलना। यहाँ पे सर छूट गया क्या? फिर बोलना सीखता है, पूरे वाक्य को बोलना सीखता है। आइए इसको समझते हैं ना अपनी भाषा में, जहन में उतारने वाली भाषा में। और सुनिए बताते हैं, सुनिए। जैसे मुकेशवा का जन्म हुआ, अरे नौ महीना चौदह दिन के बाद मुकेशवा का जन्म हो जाता है, चौदह पंद्रह दिन के बाद, तो मान लेते हैं कि नौ महीना में, नौ जनरली हम लोग नौ महीना ही बोलते हैं, इसीलिए बोलचाल की भाषा में नौ महीना बोल रहा हूँ कि नौ महीना में मुकेशवा जन्म ले लिया, बाहर आ गया, आंख खोला, रोशनी से मुलाकात हुई, उसके बाद ध्वनि से मुलाकात होगी। तो सुनिए, अंधेरे से प्रकाश में आना, तमसो माँ ज्योतिर्गमय। तमसो मतलब होता है हे माँ, तमसो माँ, माँ मतलब होता है मुझे, ज्योतिर्गमय अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाना, अर्थात हे माँ, हे भगवान, मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाओ। तो बच्चा जब माँ के गर्भ में रहता है ना रे मुकेश बा, तो अंधेरे में रहता है, आंख बंद रहता है। और जब दुनिया में बाहर लंच करता है ना मुकेश बा, लंच करता है ना, तब आंखें खुलती है, तो पहली बार वो प्रकाश देखता है दोस्त, पहली बार प्रकाश देखता है। तो चलिए प्रकाश को देखा, तब ध्वनि बाद में आता है। तो सुनिए, जन्म ले लिया तो जन्म लेगा तो रोएगा, और नहीं रोएगा तो भैया बहुत मुसीबत होने वाला है, बहुत मुसीबत होने वाला है। तब डॉक्टर उसको रोने का प्रयास कर रहा है कि किसी तरह से रोए, क्योंकि रोना एक बच्चे के लिए जन्म के बाद बहुत जरूरी है दोस्त, बहुत जरूरी है, रोना बहुत जरूरी है। नहीं रो रहा है ना तो फिर ये, ये, ये सही चीज नहीं है। तो बच्चा जैसे ही जन्म लेगा तो रोएगा, और रोना जो होता है वो बच्चे की भाषा मानी जाती है। अरे सुनिए ना, सुनिए, आप कैसे रोते हैं, हम कैसे रोते हैं, अलग तरह से हैं। पहले मोहल्ला को इकट्ठा कर लेते हैं तब जा कर के रोते हैं, नहीं ना, रोने का सबका वही तरीका होता है, उसी तरह से सब रोता है। तो बच्चा जब जन्म लेता है ना तो पहले रोता है, रोता है, फिर कुछ समय के बाद, कुछ समय नहीं होता, पाँच मिनट बाद, कुछ समय मतलब महीनों के बाद, कुछ महीनों के बाद फिर बच्चा क्या होता है, छोटा छोटा शब्द निकालना सीख जाता है, मतलब ध्वनि को निकालना सीख जाता है, छोटका छोटका ननकू ननकू वाला सीख जाता है। फिर जैसे जैसे और बड़ा होता है, शैशव अवस्था में भी है, अभी जीरो से दो वर्ष का बता रहे हैं, उससे जैसे और बड़ा होता है, और बड़ा कहने का मतलब हुआ जैसे सात महीना, छः महीना, सात महीना, आठ महीना का जब होता है तो छोटका छोटका शब्दों बोलना सीख जाता है। और जैसे एक साल का होता है, थोड़ा सा ऊपर जाता है तो छोटका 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 वाक्य बोल लेगा, बड़का वाक्य नहीं बोल पाता है। लेकिन जैसे ही बच्चा और बड़ा होता है तो बड़का बड़का वाक्य भी बोलना सीख जाता है, और उससे भी बड़ा होता है, छः साल का, सात साल का, आठ साल का, फिर वाक्य बनाना खुद से भी सीख जाता है, तो वाक्यों पर धीरे धीरे कमांड करना सीख जाता है। तो ये तो हुआ मुकेशवा का कहानी। अब आप सोचिए कि रमेशवा की कहानी कैसी रही होगी, मुकेशवा वाले की कहानी कैसी रही होगी, रमेशवा वाले की कहानी कैसी रही होगी। तो सुनिए, सुनिए दोस्त, सबकी कहानी वैसे ही रहती है, सबकी, पूरे दुनिया की मैं बात कर रहा हूँ, इस पृथ्वी पर जितने भी बच्चे जन्म लिए हैं सबकी कहानी यही है, इसी तरह की है, ऐसे ही है। तो यह एक क्रम हुआ ना, एक क्रम से हुआ ना कि पहले ध्वनि निकालेगा, फिर छोटका शब्द बोलेगा, फिर उससे बड़का, फिर वाक्यांश बोलेगा। वाक्यांश मतलब होता है वाक्य का अंश, यहाँ लिखे हुए हैं, पहले रोएगा, फिर ध्वनि छोटका छोटका मतलब ध्वनि निकालेगा, फिर वाक्यांश बोलेगा। वाक्यांश मतलब होता है वाक्य का अंश, अंश मतलब होता है भाग, हिस्सा, थोड़ा सा उसमें वो होता है। तो किसका वाक्य क्या मतलब छोटका छोटका वाक्य बोलेगा, वाक्य का अंश बोलेगा। राम जाता है उसे बोलेगा राम राम, तो हुआ ना एगो वाक्य का अंश हुआ, तो इस तरह से अंश बोलेगा।
फिर बोलना सीख जाता है, बाद में फिर बोलना जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे बोलना भी सीख जाता है। तो पूरे का पूरे क्रम हुआ ना, एक सीक्वेंस हुआ ना, तो दुनिया का हर बच्चा, हर बच्चा दोस्त इसी तरह से बोलता है, इसी क्रम का पालन करता है। इसीलिए बोलते हैं कि विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत का पालन करता है दुनिया का हर बच्चा। एक और एग्जाम्पल से समझाते हैं, सुनिए। जैसे मान लीजिए अगर बात करें कि बच्चा जन्म लिया तो तीन महीना में पलटना सीख जाता है, पलटना सीख जाता है। उसके बाद लगभग छः महीना में, उससे कोई बच्चा पहले भी हो सकता है एक आध महीना, तो एवरेज की बात करते हैं, छः महीना में बच्चा गुरकना सीख जाता है, वो घुटने के बल चलना सीख जाता है, जिसको गुरकना बोलते हैं, अपनी बिहारी स्टाइल में गुरकना बोलते हैं, वो हो सीख जाता है। लेकिन जैसे ही बच्चा नौ महीना का दस महीना का होता है, तो नौ महीना का दस महीना का, तो उससे पहले आते हैं, उससे भी पहले आते हैं, सातवें महीना पे आते हैं, सात महीना पे, छः महीना पे गुरकने लगेगा, सात महीना में सहारा किसी को पकड़ करके धीरे धीरे खड़ा भी हो जाता है। आठ नौ महीना की बात करते हैं, बच्चा सहारा लेकर के फिर से खड़ा होता है, लेकिन पहले के कंपेयर में इस बार तुरंत हो जाता है। फिर बच्चा जैसे ही साल भर के लमसम होता है, दस महीना का होता है, तो बच्चा चलना भी सीख जाता है, धीरे धीरे नन्हे नन्हे कदमों से चलना भी सीख जाता है बच्चा, चलना भी सीख जाता है। फिर एक साल के बाद अरे पंद्रह महीना सोलह महीना में खूब चलना सीख जाता है, दो साल का उससे भी ज़्यादा सीख लेता है, तीन साल चार साल पाँच साल में अब तो दौड़ना सीख जाता है बच्चा, चार साल में पाँच साल में दौड़ना सीख जाता है। तो यह जो क्रम था, यह जो क्रम था पलटने से लेकर के दौड़ने तक का जो सीक्वेंस बताए और ये जो क्रम बताए, ये मुकेशवा का कहानी तो क्या रमेशवा का अलग होगा, और फलना का अलग होगा, और चाइना वाला का अलग होगा? नहीं दोस्त, दुनिया में प्रत्येक बालक अगर चल रहा है तो इसी क्रम का पालन किया और इसी क्रम में विकास होगा, कोई अलग ढंग से नहीं होगा, एलियन नहीं है बच्चा, समझ में आ रहा है ना, यही सीक्वेंस से होगा। तो इसीलिए इस तरह का जो विकास होता है वह एक क्रम का पालन करता है, एक व्यवस्था का, सुव्यवस्था, अच्छे ढंग से व्यवस्थित तरीके से, तो क्रम हुआ ना, इसीलिए बोलते हैं कि विकास हमेशा एक क्रम का पालन करता है दोस्त, एक क्रम का। और यह सिद्धांत है, यह प्रिंसिपल है जिसे फॉलो हर कोई करता है दोस्त, हर कोई, हम आप सभी लोग किए हुए हैं। अब बताइए, किंचित भी दिक्कत हुआ, समझ में आ गया ना, जहन में उतर गया ना, बोले ना दोस्त सब कुछ सिखा देते हैं दोस्त, आइए ना ऑफलाइन में घुसा देते हैं, ये डायरेक्ट हिट, डायरेक्ट हिट वाला पूरी तरह से समझ में आ गया, क्रिस्टल क्लियर हो गया। अगर क्रिस्टल क्लियर हो गया तो चलिए अब शुरू करते हैं इसके आगे का सिद्धांत। सिद्धांत का नाम है अगला, चौथा है कि विकास की गति की अब भिन्न भिन्न दर, विकास की गति है ना, वो भिन्न भिन्न दर होती है, उसकी अलग अलग रेट होती है। तो क्या मतलब हुआ इसका, अब समझते हैं दोस्त, सुनिए अब समझते हैं। जैसे सुनिए, कहने का मतलब हुआ कि अगर मुकेशवा शैशवावस्था में है तब की बात करें, फिर शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था में जाएगा। अब बाल्यावस्था भी दो पार्ट, एक होता है पूर्व बाल्यावस्था जो दो वर्षों से छः वर्षों की होती है, और फिर उसी में छः वर्ष से लेकर के बारह वर्ष की अवस्था को उत्तर बाल्यावस्था, पोस्ट चाइल्डहुड बोलते हैं, वो भी आएगा बाल्यावस्था के अंदर। और फिर किशोरावस्था जो बारह वर्षों से लेकर के अठारह वर्षों की होती है। तो इतनी अवस्थाओं के बारे में बात करेंगे कि क्या विकास की गति इन सभी उम्रों में एक जैसी होती है या अलग-अलग होती है। तो सुनिए सुनिए बताते हैं। जब मुकेशवा जन्म लिया तो शैशवावस्था में कहलाएगा। जन्म से लेकर और दो वर्षों की अवस्था को शैशवावस्था बोलते हैं दो। तो शैशवावस्था में ना, जब मुकेशवा शैशवावस्था में रहता है तो उसमें विकास होते रहता है, डेवलपमेंट होते रहता है। तो बात करते हैं गति की, उसके रेट की बात करते हैं कि किस गति से होता है। तो किस गति से हुआ ना, यह तुलनात्मक वर्ड है, कंपैरिजन करने वाला वर्ड है, ये रिलेटिव होता है, किसी के सापेक्ष में होता है, कितना अधिक कितना कम, ये किसी के कंपेयर में होता है, किसी के सापेक्ष में होता है, इसको रिलेटिव बोलते हैं। अकेले कभी भी कोई बड़ा और कोई छोटा दुनिया में नहीं हुआ है, समझ में आ रहा है ना। तो सुनिए, कंपेयर करते हैं। शैशवावस्था में जानते हैं दो विकास की गति जो होता है ना, संपूर्ण जीवन काल की मैं बात कर रहा हूं, पूरे जीवन काल में जितनी विकास की गति तीव्र शैशवावस्था में होगा ना, उतना कोनो एज में नहीं। अरे कोनो एज में नहीं दोस्त। तो शैशवावस्था में मानसिक विकास करें, शारीरिक विकास करें, ये सब जानते हैं बहुते तीव्र होता है दोस्त, बहुते तीव्र। तो एक ही लाइन में बोल दें कि पूरे जीवन काल में जो विकास की गति होती है भिन्न भिन्न एज में, उन सबसे सबसे ज्यादा विकास की गति शैशवावस्था में होता है एक बच्चे में, चाहे कहीं का बच्चा हो, कहीं का बच्चा हो। तो ये तो हो गया, एगो पॉइंट मिल गया कि विकास की गति सर्वोत्तम पूरे जीवन काल में किस अवस्था में होती है। तो समझ में आ रहा है क्या बोलेंगे, शैशवावस्था। जहन में उतार ले, जहन में शैशवावस्था में होती है। चलिए, इसका मतलब सबसे ज्यादा होती है तो इसका मतलब बाकी में कम होता होगा, ये भी लॉजिक यहाँ पे बैठ गया। तो चलिए अगला बात करते हैं।
दो से छह साल मतलब प्रारंभिक बचपन का काल, पूर्व बाल्यावस्था। तो पूर्व बाल अवस्था में दोस्त वो जो गति है शैशवावस्था के कंपेयर में थोड़ी सी कम होती है, बहुत ज़्यादा कम नहीं लेकिन थोड़ी सी कम जरूर होती है दो से छः साल में। अब बात करते हैं छः से बारह साल में, तो छः से बारह साल में ना दो से छः साल के कंपेयर में भी कम होता है, कम होता है गति, तो गति घट रहा है। देखिए पहले बढ़ा, फिर थोड़ा घटा, फिर थोड़ा और घटा, अब बारह से ऊपर जाएगा, तो बारह से जैसे ही ऊपर जाएगा किशोरावस्था में, तो किशोरावस्था में ना जैसे ही मुकेशवा पहुंचता है ना, तो फिर से अचानक उनके विकास की जो दर है, जो गति है, उनमें अचानक वृद्धि होती है, बढ़ने लगता है। लेकिन शैशवावस्था से कमे रहेगा, कमे रहेगा, थोड़ा सा कमे रहेगा। लेकिन इन दोनों अवस्था में, पूर्व और उत्तर की अवस्था में ज़्यादा होगा। किसमें होगा? किशोरावस्था में ज़्यादा होता है, फिर विकास बढ़ने लगता है। तो हमारे सिलेबस में तो अठारह साल है दोस्त, इसीलिए आगे बोल नहीं पाते हैं। विकास तो जीवन पर्यंत चलता है। तो यहाँ से क्या समझे, सुनिए सुनिए, इधर देखिए, अगर ग्राफ बनाना चाहेंगे तो ऐसे बना दें। देखो देखिए इधर, ये आपके समझाने के लिए ग्राफ है, यहाँ नहीं, ये यहाँ देखिए, यहाँ यहाँ यहाँ, इधर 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 दोस्त, यहाँ ध्यान दें। तो ग्राफ बनाते हैं, मान लेते हैं कि ये टाइम का ग्राफ है, समय के सापेक्ष में ना, और समय के साथ में कुछ होगा। ये तो एक्स एक्सिस को टाइम माना जो कि ईयर में है, वर्ष में है, और वाई एक्सिस को डेवलपमेंट माना, विकास माना जो डी है। तो ये है जीरो वर्ष। सुनिए, तो स्टार्टिंग में क्या होगा, बढ़ेगा, चलो यहाँ तक बढ़ा, तो कितने वर्ष तक, तो थोड़ा सा नीचे आ जाइए, अरे दो वर्ष तक, जन्म से दो वर्ष, तो जन्म से दो वर्ष विकास की रेट गति बढ़ी। उसके बाद थोड़ा सा क्या होगा, लो थोड़ा सा कम कर दिए, फिर और थोड़ा सा कम हो गया। तो भैया ये कहाँ से कहाँ तक, दो से छः वर्ष, ये कहाँ तक, बारह वर्ष। और फिर यहाँ से क्या होगा, विकास की गति फिर से बढ़ना शुरू होगा, तो कब तक, अठारह वर्ष तक। तो ये जो ग्राफ आपको दिख रहा है, कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है ग्राफ इस तरह से। अरे दोस्त, इसी ग्राफ को बोलते हैं वर्तुलाकार, वृत्ताकार, इसी को बोलते हैं। कोनो पार्ट ले लीजिए, आप वृत्त बनाइए, वृत्त बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा। तो अतः इसीलिए बोलते हैं दोस्त कि विकास न तो लंबवत होता है और न तो रैखिक होता है, यह वर्तुलाकार होता है दोस्त, वर्तुलाकार। ये ग्राफ से दिख रहा है ना, यही ग्राफ को बोलते हैं वर्तुलाकार। तो विकास की का जो ग्राफ होता है कुछ इसी तरह से दिखते रहता है। तो अब समझ में आ गया, आइए इसको एक बार पढ़ते हैं। विकास की गति की भिन्न भिन्न दर, अर्थात विकास की विभिन्न अवस्थाओं में, विभिन्न अवस्थाओं मतलब हर एज में जीरो से दो, दो से छः, छः से बारह, बारह से अठारह, वो हुआ विभिन्न अवस्थाओं में। विकास की गति भी बदलती है, बदलते रहती है। शैशवावस्था में अधिक होगा, पूर्व बाल अवस्था में थोड़ा सा कम होगा, उत्तर में और कम होगा, फिर किशोरा में अचानक वृद्धि होती है। और किशोर में लड़कियों की बात करें तो बारह से चौदह साल में, बारह से चौदह साल में लड़कियों के शरीर में परिवर्तन होता है, शारीरिक परिवर्तन होता है बारह से चौदह में, और जबकि मुकेशवा में चौदह से अठारह साल में, लड़कों में चौदह से अठारह साल में शारीरिक परिवर्तन होता है, इस तरह का डेवलपमेंट होता है। तो बारह से अठारह में न हुआ, और एक किशोर अवस्था में हुआ ना लड़का लड़की वाला, इसीलिए लड़की पहले होशियार हो जाती है, लड़का बाद में। दो साल का गैपिंग हो जाता है, दो साल तीन साल भी लोग बोलते हैं, इतना का अंतर हो जाता है। इसीलिए लड़की का एज अठारह साल रखा गया मिनिमम शादी के लिए, लड़का का बकलोलवा का इक्कीस साल, क्योंकि उसको देर से बुद्धि सम खुलती है, बुद्धि देर से, समझा, इसे, इसीलिए देखिए इधर देखिए। अब बात करते हैं, बदलती रहती है गति। जैसे एग्जाम्पल है कि शैशवावस्था में यह तीव्र होती है, अरे होती है ना शैशवावस्था मतलब जन्म से दो वर्ष एकदम तीव्र होती है, उसके बाद धीमी होने लगती है, मतलब क्या बाल्यावस्था दो से छः और छः से बारह में धीमी होने लगती है। और फिर किशोरावस्था, किशोरावस्था बोले तो बारह से अठारह वर्ष में फिर से क्या होती है दोस्त, तीव्र हो जाती है, फिर से तीव्र हो जाती है। तो बताइए भिन्न भिन्न उम्र में विकास की गति या विकास का दर अलग अलग हुआ ना, तो अलग अलग हुआ। तो वही था इस सिद्धांत का मतलब कि विकास की गति की भिन्न भिन्न दर, हर एज में गति अलग अलग होती है, अलग अलग होती है। अब I think आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा ये सिद्धांत नंबर चार। जहन में उतर गया ना दोस्त, उतर गया ना जहन में। अब बोले थे ना जहन में उतार देंगे। हर क्लास, हर क्लास की मैं बात कर रहा हूं, जो जो लेके आऊंगा ना इस चैनल पर सब जहन में उतार दूंगा। और उससे भी खतरनाक गहराई वाला सिंगल अटेम्प्ट में, सिंगल अटेम्प्ट में गारंटेड रिजल्ट की बात करते हैं तो आइए सार्थक CTET क्लासेज दरभंगा, ये आपको हौसला और पंख दोनों प्रदान करती है एक ऊंची उड़ान के लिए, एक ऊंची उड़ान के लिए बाज की तरह दोस्त, बाज की तरह। पिछले बार का भी रिजल्ट हमारा 94 परसेंट, जो इंडिया का एक बेहतरीन रिजल्ट माना जाएगा दोस्त, एक बेहतरीन रिजल्ट में से एक रिजल्ट है दोस्त। अगर वही वाला चाहते हैं तो आइए जुड़िए सार्थक CTET क्लासेज दरभंगा के ऑफलाइन बैच से। एक सुबह में अभी चल रहा है साढ़े सात से दस बजे, एक ही क्लास है वो ढाई घंटे की। फिर दूसरी क्लास तीन बजे से साढ़े पाँच बजे तक, और अपनी प्रत्येक क्लास ढाई घंटे की होती है, ताकि आप पर बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर आपके बेहतर रिजल्ट और कॉन्फिडेंस लेवल को क्लास में ही बूस्टअप और बढ़ाया जाता है दोस्त। तो अगर आप चैनल पर पहली बार है दोस्त तो पक्का सब्सक्राइब लाइक कर दें, और सेशन अच्छा लगा हो दोस्त, सेशन अच्छा लगा हो तो मित्रों को भी शेयर करें, वीडियो मित्रों को भी शेयर करें। और कल फिर मिलते हैं इसी चैनल पर शाम के सात बजे, इसके आगे की कहानी लेकर एक नया जोश, एक नया उमंग, एक नए एनर्जी के साथ शाम को सात बजे मिलते हैं दोस्त। तब तक सेफ रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, जबरदस्त रहें दोस्त। जय हिंद, जय भारत।